जैन साथियों, आज मैं एक ऐसे मुद्दे के साथ आप लोगों के साथ में आया हूं और आप लोगों के साथ में इस मुद्दे पर साथ मांगने भी आया हूं, क्योंकि हाल ही में एक रिजल्ट दोस्तों आया हुआ है और इस रिजल्ट पर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं और इस रिजल्ट पर ऐसे ऐसे सवाल उठ रहे हैं जिस पर बात करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है। और ये बात आज की नहीं है, ये बात दोस्तों एक महीने पहले से चल रही है, जब पहली बार कहा गया था re exam, re exam, re exam. दोस्तों बात करते हैं नीट एग्ज़ाम की। नीट एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम है जो संपूर्ण भारत के अंदर साइंस के स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को देते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये आती है कि दोस्तों जो नीट यूजी का एग्ज़ाम होता है, इस एग्ज़ाम के तहत बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा फीस भी पे करते हैं, उसके बाद जाके वो इन फ्यूचर में डॉक्टर बनते हैं जाकर। तो आज दोस्तों एक मुद्दा ये है कि क्या ये स्कैम है या ब्लंडर है, क्यों ऐसी बात न्यूज में है, क्यों बच्चे इसके लिए जस्टिस मांग रहे हैं, आज इस मुद्दे पे बात करेंगे। कुछ फैक्ट्स आपके सामने होंगे, हम लोगों को समझना पड़ेगा। लेकिन एक बात जरूर याद रखना, जब हम लोग परेशान होते हैं तो कोई ना कोई साथ देने के लिए आता है। तो आज नीट वाले बच्चों को ज़रूरत है हमारे साथ की, तो हम लोगों के साथ में खड़ा जरूर दोस्तों होना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये एग्ज़ाम जो नीट का है, ये एग्ज़ाम मई के महीने में होता है। मई के महीने में जब ये एग्ज़ाम कराया जाता है तो तमाम बच्चों के द्वारा ये कहा जाता है कि पेपर एडवांस में बिक गए और पर पेपर को 50 लाख रुपए में बेचा गया। ऐसी न्यूज़ दोस्तों बहुत सारे बच्चों के द्वारा दी जाती है जब वो बच्चे एग्जाम सेंटर से अपने घर पर पेपर देने दे के आते हैं। और ये बाकायदा दोस्तों बहुत जगह ये न्यूज़ फैली हुई थी कि NEET 2024 का पेपर जो था वो पूरी तरीके से लीक हो चुका है, ये एक प्रकार का स्कैम है और पर पेपर के दोस्तों लगभग 50 लाख रुपए तक बच्चों ने पे किए। ऐसी न्यूज़ बहुत ज़्यादा ट्रेंड हुई सोशल मीडिया पर, लेकिन ये बात दोस्तों दब गई। क्यों? सबसे बड़ी बात आती है कि ये जो एयरफेयर चल रहा था, ये चल रहा था इलेक्शन के बीच का। इलेक्शन 2024 लोकसभा बहुत बड़े इलेक्शन होते हैं, तो इसके पीछे लोग बहुत ज़्यादा तरीके से पड़े हुए थे इलेक्शन के पीछे, और इसी मद में आपका एग्जाम हो गया। इसी बीच बच्चों ने इसको ट्रेंड कराया, लेकिन वे बेचारे सफल नहीं हो पाए। इसके बाद जब इस एग्जाम का दोस्तों रिजल्ट जारी किया जाता है, रिजल्ट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है, पहला पॉइंट कि एक साथ सड़सठ बच्चे सेम मार्क्स के कैसे हो गए। सड़सठ बच्चे एक ही सेंटर से हैं, एक ही ग्रुप के हैं और एक ही जगह के हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? मानते हैं कि एक सेंटर में बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं, एक बच्चा इस रूम से, दो बच्चे उस रूम से, हो सकता है, लेकिन पूरे के पूरे सेंटर में एक ही ग्रुप के, एक ही स्थान पर, एक ही रूम के, एक ही रो के वो बच्चे उतने ही सेम मार्क्स में कैसे आ सकते हैं? क्या एक ही सेंटर से, एक ही ग्रुप से पूरे भारत के अंदर यही बच्चे हैं जो टैलेंटेड थे, बाकी क्या टैलेंटेड नहीं थे? ये तमाम सवाल दोस्तों उठते हैं। मैं बात करता हूँ नीट की, तो दोस्तों एक नीट का जो क्वेश्चन होता है वो चार नंबर का होता है, और अगर चार नंबर के क्वेश्चन को आप गलत करते हो तो आपके नंबर पाँच कटते हैं।
एक क्वेश्चन पर, और अगर आप क्वेश्चन छोड़ते हो तो चार कटते हैं। पेपर 720 नंबर का था, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके 720 में से 720 आए। और सबसे बड़ी बात तो छोड़ो, 720 वाले दो हैं, 719 वाले तमाम लाइन में हैं, और जिनका रिजल्ट आप देख सकते हो निन्यानवे दशमलव निन्यानवे सात एक दो नौ, निन्यानवे दशमलव निन्यानवे सात एक दो नौ, निन्यानवे दशमलव निन्यानवे सात एक दो नौ, ये नंबर ऐसे चढ़ाए गए हैं कि रट लो, बस यही नंबर छाप दो, वो भी एक रो पे सबके सेम छाप दो। ऐसा तो इत्तेफाक नहीं हो सकता ना। पेपर लीक का इत्तेफाक चलो मान लिया, रिजल्ट आया उसका इत्तेफाक मान लिया, एक ग्रुप के सड़सठ बच्चे उसका इत्तेफाक हो गया, और आज दोस्तों ये आपके सामने न्यूज आ रही है। ऐसा कैसे हो सकता है, आप एक बार सोच के बताइए। दूसरी बात, अगर मान लो आपका क्वेश्चन गलत हो गया तो आपके पांच नंबर कम हुए, तो आपके नंबर होने चाहिए सात सौ पंद्रह। पांच गलत हो रहे हैं ना, एक क्वेश्चन गलत किया पांच नंबर के तो सात सौ पंद्रह आने चाहिए, सात सौ दस आने चाहिए। सात सौ उन्नीस कहां से आ रहे हैं भाई, सात सौ अठारह कहां से आ रहे हैं? बच्चों ने यह बात पूछी है एनटीए के अकॉर्डिंग। सबसे बड़ी बात इस पे डाल दिया जाता है कि भैया ये हो गया स्कैम, सीधी सी बात है, नो इशू। एक <laughs> विभिन्न प्रकार के बच्चों ने जो आवाज उठाई वो एग्जाम सेंटर पे जाती है कि भैया ये एग्जाम सेंटर में बच्चे पेपर दे रहे हैं और इस ग्रुप के इतने बच्चे के इतने जो बच्चे हैं वो सारे सेम नंबर से, सब कुछ इनका सेम है, रिजल्ट भी इनका सेम है, पेपर भी है और सेम नंबर आ गए और ये बच्चे सारे के सारे डॉक्टर हैं और बाकी सब बेकार। ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों, वो भी एक सेंटर से। पांच हजार सेंटर थे इंडिया में, एक ही सेंटर पे ये बच्चे सिलेक्टेड हुए। सोचने वाली बात है बार बार। इसकी बात दोस्तों, इसके भी एक प्रकार के स्कैम अलर्ट आ जाता है। जब पेपर शुरू में हुआ था तब बात आई थी NEET 2024 re exam now, बच्चे मांग कर रहे थे री एग्जाम की क्योंकि पेपर लीक हो गया है। जब बच्चों ने ये बात दोस्तों नेशनल टेस्टिंग एजेंसी से पूछी कि ये बताइए भैया कि ये सात सौ अठारह सात सौ उन्नीस का आंकड़ा क्या है, तो एनटीए क्या कहता है, जिसको हम लोग राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी कहते हैं, इसके द्वारा जवाब आता है कि भैया ऐसा है कि बहुत सारे बच्चों ने ये बताया था कि जब वो पेपर देने गए थे कि टाइम लॉस हुआ था उनका, टाइम उनका बर्बाद हो गया था एग्जाम सेंटर पर और नीट जैसे एग्जाम के लिए, तो उन बच्चों को एक प्रकार से एक्स्ट्रा मार्क दे दिए गए हैं उनकी टाइमिंग को लेकर। ये बात एनटीए के द्वारा कही गई। उन्नीस घंटे पहले का पोस्ट आपको सोशल मीडिया पर देखते हुए मिल जाएगा। ये बात एनटीए के द्वारा कही गई। रिजल्ट दोस्तों जब आता है तो रिजल्ट किस दिन आता है? जिस दिन इलेक्शन में वोट गिने जाते हैं। पेपर तब हुआ तब इलेक्शन था, पेपर का जो रिजल्ट आया वो भी उसी दिन आया जब लोकसभा इलेक्शन की वोटिंग हो रही थी, क्योंकि उस पर किसी की नजर ही नहीं जा रही थी, चीजें दब गई, लेकिन ये नहीं पता था कि चीजें उछाल में आ जाएंगी, जहां तक कि हम लोग भी इस पे वीडियो बनाने के लिए मजबूर हो गए हैं।
ये बात दोस्तों आप सभी लोगों के अंदर टच करनी चाहिए, आपको सोचना पड़ेगा इस, पड़ेगा इस बात पर, और आप उस हर बच्चे तक इस वीडियो तक पहुंचाओ जहां हर बच्चा पेपर देने के लिए तैयार होता है। क्योंकि हम लोग जब इकट्ठे होंगे तभी हम लोगों को दोस्तों इंसाफ मिल सकेगा। अकेला बच्चा कब तक चिल्लाएगा? चिल्लाने वाले थे कुछ समय पहले दोस्तों, ये बच्चे चिल्लाए थे कि पेपर लीक हो गया, 50 लाख रुपए का पेपर दोस्तों बिका है। इस पर काफी बच्चों ने टिप्पणी की थी, लेकिन इनकी बात नहीं सुनेगी क्योंकि उस समय इलेक्शन का टाइम था। अब तो कुछ नहीं है ना, लेकिन अब हम लोगों को एक साथ रहकर इन बच्चों के अगर ऐसा कुछ हुआ है तो प्रॉपर तरीके से इस पर कमेटी बननी चाहिए, एक जांच होनी चाहिए, निष्पक्ष तरीके से फैसले आने चाहिए। अगर कुछ ऐसा हुआ है तो पेपर जो है वो री एग्जाम आना चाहिए। लेकिन हम लोगों को ये समझना पड़ेगा कि इन फ्यूचर ऐसा ना हो। ये हमारी सरकार से दोस्तों पहली मांग होगी। क्या भारत के अंदर कोई एग्जाम बिना लीक के नहीं हो सकता क्या? ऑफ कोर्स हो सकता है, लेकिन कैसे, उसके तरीके ढूंढने पड़ेंगे। अगर तरीके नहीं ढूंढे गए तो हम लोग बहुत ज़्यादा पिछड़ते चले जाएंगे। इसलिए मैं आप कहना चाहता हूं कि भारत के नागरिक होने के कारण आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, इस इवेंट को बहुत ज़्यादा शेयर करो, उस हर जगह तक पहुंचाओ जहां पढ़ने वाले बच्चे हों, खासकर नीट के लिए। आपके भी बच्चे आगे चल के दोस्तों नीट की एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, उनके साथ ऐसा ना हो, निष्पक्ष जांच हो। तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं मिलता रहूंगा ऐसी बहुत सारी खबरों के साथ। तब तक के लिए आप सभी को तहे दिल से जय हिंद, जय भारत।